PM MODI ने पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर ताकत कई राज्यों में झोंकी, लेकिन MP एक ऐसा राज्य जहाँ सबसे ज्यादा ताकत झोंकी और PM MODI की इसी ताकत की वजह से लगता है BJP को भरोसा है कि जीत की राह मिल जाएगी, सत्ता के दरवाजे खुल जाएँगे। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? और ये सवाल भी कि PM MODI ने MP पर इतना ध्यान क्यों दिया, PM MODI का फोकस इतना MP पर क्यों था, क्या ऐसा कोई सर्वे था जिसके बाद PM MODI ने एकदम सक्रियता मध्य प्रदेश में बढ़ाई? सबसे ज्यादा सभाएँ मध्य प्रदेश में हुई हैं PM MODI की। आपको बता दूँ कि चौदह सभाएँ हैं, रोड शो भी है इंदौर का, PM MODI ने इंदौर में रोड शो किया। इसके अलावा मध्य प्रदेश की जो प्रमुख जगह है मैं आपको बता दूँ जहाँ PM MODI ने सभाएँ की, उनमें सिवनी भी है, खंडवा भी है, झाबुआ भी है, सतना भी है, दमोह भी है, छतरपुर भी है। ऐसे तमाम अंचल मध्य प्रदेश के उन्होंने कवर किए। और BJP का अपना मानना है कि अगर PM MODI का इतना फोकस बढ़ा है और PM MODI का फैक्टर जो है वो लोकसभा चुनाव में साफ तौर पर देखा गया था मध्य प्रदेश में, और इस बार भी पार्टी को लग रहा है। आपको ये भी बता दूँ, इस बार इस बात को लेकर भी विश्लेषण हो रहा था कि PM MODI की सभाएँ पिछली बार की तुलना में ज्यादा हैं। और एक प्रतिशत का अगर आंकड़ा मैं आपको दे दूँ तो दो हज़ार अठारह में जितनी सभाएँ PM MODI ने की थी या जितना फोकस रखा था, तो सभाओं के हिसाब से भी मैं आपको आंकड़ा दे दूँ तो लगभग पैंतालीस फीसदी ज्यादा इस बार PM MODI ने मध्य प्रदेश में चुनावी सभा की है, इंदौर में रोड शो किया है। और इस रोड शो चुनावी सभाओं के पीछे साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि MP पर पूरा फोकस PM MODI का रहा है। और इस फोकस के पीछे वजह भी ये रही है कि किसी भी सूरत में मध्य प्रदेश में BJP कामयाब हो, इसकी रणनीति स्वयं आला कमान ने तैयार की और PM MODI के कार्यक्रम भी मध्य प्रदेश में ज्यादा रखेगा। जैसे मैंने आपसे कहा, अन्य राज्यों की तुलना में अगर आप बात करेंगे, चाहे राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो या और भी राज्य हो, मध्य प्रदेश में ज्यादा ध्यान दिया गया और PM MODI के चेहरे को आगे रखते हुए। और यही वजह है कि मध्य प्रदेश की सभाओं में पीएम ने डबल इंजन की सरकार का ज्यादा जोर दिया, साथ ही साथ वो हर उस मुद्दे को यहाँ पर उठाते हुए नजर आए जिसका मध्य प्रदेश की जनता से सरोकार रहा है। चाहे लाडली बहना की बात हो, बाद में उन्होंने सीएम शिवराज का भी नाम लिया, लाडली बहना का भी जिक्र किया। तो कुल मिलाकर PM MODI के चेहरे वाली रणनीति BJP ने कारगर तरीके से मध्य प्रदेश में अपनाई। ये कितना काम आई ये तो परिणाम बताएँगे। आप देखते रहें MP Tak.